एक चौदह साल की लड़की ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही दादी को उतारा मौत के घाट। हेलो नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है यह है Sidharthnagar की। उत्तर प्रदेश में एक जिला पड़ता है Sidharthnagar और उस जिले में एक थाना पड़ता है बांसी। दोस्तों, उस थाने में एक गांव पड़ता है चबरताल भड़ी। उस गांव के रहने वाले दो भाई थे। दोस्तों, बड़े भाई का नाम बलिराम होता है और छोटे भाई का नाम शिवराम होता है। दोस्तों, ये दोनों भाई दिल्ली और लख दिल्ली और लखनऊ में मजदूरी का कार्य करते थे। दोस्तों, जो बलिराम होते हैं उनकी एक बेटी होती है और उनकी जो माताजी होती हैं जिसका नाम था कोयला, वो गांव में रहा करती थी। दोस्तों, बलिराम की माताजी जिसका नाम था कोयला और एक उनकी लड़की होती है जिसकी आयु लगभग चौदह या पंद्रह वर्ष थी। दोस्तों, ये दोनों गांव में रहा करते थे। उसके माता पिता के घर न होने के कारण उसका गांव के ही एक लड़के से प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। दोस्तों, 20 अक्टूबर सन 2023 20 अक्टूबर सन 2023 की शाम जो उसका प्रेमी होता है वो मिलने के लिए उसके घर पर आता है। दोस्तों, उस समय उसकी जो दादी होती है जिसका नाम था कोयला, वो सो रही थी। दोस्तों, जो प्रेमी होता है वो चोरी चुपके उसके घर में आ जाता है और आने के पश्चात जो उसकी जो लड़की होती है उसके साथ अब भी संबंध बना रहा था। दोस्तों, इतने ही जो उसकी दादी होती है कोयला, उसकी अचानक आंख खुल जाती है। दोस्तों, आंख खुलने के बाद वो दोनों डर जाते हैं और डरने के पश्चात वो दोनों मिलकर जो उसकी दादी होती हैं उसकी गला दबाकर हत्या कर देते हैं। दोस्तों, हत्या करने के पश्चात जो वो लड़का होता है वो अपने एक दोस्त जिसका नाम होता है लवकुश, उसको फ़ोन करता फ़ोन करके बुला लेता है और इसके पश्चात वो तीनों मिलकर उस सबको ले जाते हैं और उनके घर से पीछे लगभग 500 मीटर की दूरी पर एक खेत में एक गड्ढा खोदते हैं और गड्ढा खोदने के पश्चात उनके सबको दाब देते हैं। दोस्तों, रात के समय में वो जल्दी जल्दी में जो गड्ढा होता है वो ज़्यादा गहराई तक नहीं खोद पाते हैं। लगभग कुछ सब उस गड्ढे से ऊपर उनका दिखाई दे रहा था। दोस्तों, वो दाबने के पश्चात अपने घर आ जाते हैं और आने के पश्चात जो वो लड़की होती है वो अपने पापा और चाचा को फ़ोन करती है और कहती है कि जो दादी हैं वो दोपहर से गायब हैं। ये खबर सुनकर वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं और वो उसी समय घर के लिए रवाना हो जाते हैं। दोस्तों, आने के पश्चात वो 21 अक्टूबर को कोतवाली में जाते हैं और अपनी माता जी की गुमशुदा की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो जांच करना शुरू कर देती है। इसके पश्चात 24 अक्टूबर सन 2023 को गांव के कुछ लोग उस रास्ते से गुजर रहे थे। दोस्तों, उन्हें रास्ते में दुर्गंध आने लगती है और आने के पश्चात वो उस दुर्गंध की तरफ जाते हैं। दोस्तों, उस दुर्गंध की तरफ जाते हैं और जाने के पश्चात वहाँ देखते हैं तो उनको एक शव दिखाई देता है।
दोस्तों, वो सबको देखकर काफ़ी चिल्लाने लगते हैं। उनकी चिल्लाहट को सुनकर जो गांव के लोग होते हैं वो काफ़ी संख्या में इकट्ठे हो जाते हैं। इसके पश्चात वो पुलिस को सूचना दे देते हैं। जो पुलिस है वो वहाँ पर आ जाती है और आने के पश्चात गांव वालों से उस गड्ढे की खुदाई कराती है। दोस्तों, खुदाई करने के पश्चात पता चलता है कि वो उनकी माताजी थी, जिसका नाम था कोयला, जिसने 21 अक्टूबर को जो एफआईआर दर्ज कराई थी उनकी माताजी थी। दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस है वो सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। इसके पश्चात जो पुलिस है वो पूछताछ करना शुरू कर देती है। दोस्तों, जो मृतक के बड़े बेटे हैं जिसका नाम था बलीराम, पुलिस उनसे पूछताछ करती है तो वो बताते हैं कि हम दोनों भाई दिल्ली और लखनऊ में मजदूरी का कार्य करते हैं और मेरे साथ जो मेरी पत्नी है वो भी वहीं पर कार्य करती थी। और वो बताते हैं कि घर पर जो मेरी माँ थी जिसका नाम था कोयला और मेरी बेटी मेरी बेटी जिसकी आयु चौदह वर्ष है, वो दोनों घर पर रहा करते थे। मेरी माता जी से हर रोज़ बात होया करती थी, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो उस लड़की से पूछताछ करती है। वो पूछती है कि जो तुम्हारी दादी थी वो घर से कितने बजे गई थी और किस समय गई थी, तो वो बताती हैं कि वो घर से लगभग दोपहर के समय गई थी। इसके पश्चात पुलिस गांव वालों से पूछती है तो वो बताती हैं कि दोपहर के समय जो इसकी दादी होती हैं वो तो इसके साथ थी। दोस्तों, इसके पश्चात पुलिस को कुछ शक होता है और जो पुलिस है वो उस लड़की से सख्ती से पूछताछ करती है। दोस्तों, सख्ती से पूछताछ करने के पश्चात जो लड़की है वो इस जुल्म को कबूल कर लेती है और वो इस पूरी कहानी के बारे में बताती है। कोतवाली अनुज कुमार सिंह ने बताया है कि ये जो मामला था ये प्रेम प्रसंग का निकला। इसमें एक पोती ने अपने प्रेमी के साथ व एक अन्य दोस्त के साथ मिलकर अपनी दादी की हत्या कर दी। पुलिस ने इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने लड़की व उसके प्रेमी को बाल सुधार गृह, क्योंकि ये नाबालिग थे, और उस उनका जो तीसरा दोस्त होता है जिसका नाम था लवकुश, उसको जेल भेज दिया है। दोस्तों, इनके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज की कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं है, आपको भड़काना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज की कहानी को हमने प्राप्त किया है Dainik Jagran news, Dainik Bhaskar news, Hindi news 18 और ईटीवी भारत न्यूज। दोस्तों, इन सबसे मिलकर इस कहानी को तैयार किया है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट कहानी के साथ।